So hey guys welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब अच्छे हैं। तो आज मैं शेयर कर रही हूँ आप सभी के साथ में chekan farai जो बहुत अच्छा लगने वाला है गाइस। तो आइए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सबसे पहले ले लिया है चिकन। यहाँ पे आप देख सकते हैं चिकन का मैंने छोटा छोटा पीस जो है वो कट कर लिया है, थोड़ा मतलब मीडियम साइज में मैंने कट कर लिया। कट करने के बाद हम उसमें ऐड करेंगे वन टेबल स्पून नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक ऐड करने के बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। यहाँ पे आप देख सकते हैं पेस्ट जो है वो मैंने ऐड कर लिया। उसके बाद हम यहाँ पे नींबू डालेंगे। नींबू डालने से क्या होता है गाइस, उसका स्मेल जो है ना वो चला जाता है और थोड़ा सा सॉफ्ट भी हो जाता है। नींबू डालने के बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे वन टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर गाइस अगर छोटे चम्मच से आप लोग डाल रहे हैं तो आप लोग दो बड़ा चम्मच से डाल लेना। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे दही। दही यहाँ पे मैंने सौ ग्राम ली है। दही ऐड करने के बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे वन बड़े टेबल स्पून से कॉर्नफ्लोर। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे वन नहीं, मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर ऐड किया है। उसके बाद हम यहाँ पे एक अंडा ऐड करेंगे। जैसा कि यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं मैंने अंडा जो है वो ऐड कर लिया। उसके बाद हम यहाँ पे ऐड करेंगे छोटे चम्मच से फूड कलर, ताकि इसका कलर जो है वो थोड़ा अच्छा सा निखार ला सके। अगर आप चाहें तो यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। अब हमें क्या करना है, इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने चिकन को अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर लिया इन सारी चीज़ों में। मिक्स करने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसे कवर कर लेंगे। कवर करके हम इसे आधे घंटे तक मैरिनेट होने के लिए छोड़ देंगे इसी तरह से। उसके बाद हम एक कढ़ाई चढ़ा लेंगे। कढ़ाई चढ़ाने के बाद हम उसमें तेल ऐड करेंगे और तेल डालने के बाद हम तेल को अच्छी तरह से बिल्कुल गर्म होने देंगे। तो गाइज़ जब हमारा तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम उसमें ऐड कर लेंगे बारी बारी से सारा चिकन, जिसे मैंने आधे घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए छोड़ दिया था। आधे घंटे के बाद हम यहाँ पे इसे डाल लेंगे और डाल करके हम इसे फ्राई करेंगे। गाइस जितना अट रहा है उतना ही आप लोग को डालना है। अगर एक बार में दो तीन ही हो रहा है तो आप तीन ही सिर्फ डालें, ताकि हमारा चिकन जो है वो अच्छे से फ्राई हो सके। ये नहीं कि एक बार में सारा चिकन डाल लिया। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं एक साइड से मेरा चिकन जो है वो काफ़ी अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम इसे पलट लेंगे ताकि दूसरी साइड से भी हमारा चिकन जो है वो अच्छे से रेडी हो सके। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने सारा चिकन जो है वो पलट लिया है बिल्कुल अच्छी तरह से। अब हम क्या करेंगे, इसे दूसरे साइड से भी पकने के लिए बिल्कुल छोड़ देंगे। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा चिकन जो है वो बहुत अच्छे से रेडी हो गया। जैसे कि आप सभी देख सकते हैं बिल्कुल रेड रेड बहुत अच्छा कलर भी आया है इसका। तो गाइज़ इसी तरह से पता चलता है कि हमारा चिकन जो है वो अच्छे से फ्राई हो गया। फ्राई होने के बाद अब हम क्या करेंगे, इसे चिमटे की हेल्प से बारी बारी करके निकाल लेंगे।
तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने चिकन जो है वो सारा अच्छे से निकाल लिया है। निकालने के बाद यहाँ पे ये हमारा chekan farai जो है वो बिल्कुल रेडी हो गया है। अब आप इसे टेस्ट कर सकते हैं। तो I hope कि आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई होगी तो हमारी वीडियो को लाइक कर देना और कमेंट सेक्शन बताना आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी। और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए फिर आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।